व्हाट्सअप गाइस, क्या आपको स्मार्ट वॉच में व्हाट्सएप यूज करना है, फेसबुक यूज करना है, इंस्टाग्राम यूज करना है, यूट्यूब यूज करना है, क्या आपको स्मार्ट वॉच में गेमिंग करनी है बट आपके पास एप्पल वॉच का बजट है नहीं, बट don't worry, हमारे पास फायरबोल्ट की लेटेस्ट लॉन्च स्मार्ट वॉच आ चुकी है जिसका नेम है Fire boltt oracle Android smart watch. और यहाँ पे आप स्मार्ट वॉच में Nano Sim Card इंसर्ट कर सकते हो। आपको स्मार्ट वॉच में 4G connectivity मिलने वाली है, Wi-Fi मिलने वाला है, in-built GPS मिलने वाला है, एंड्रॉइड 10 मिलने वाला है। सो गाइस, आपको बेसिकली स्मार्टफोन वाले सारे फीचर्स आपको स्मार्ट वॉच में मिलने वाले हैं। सो गाइस, आज हम वीडियो में देखने वाले हैं कैसे आपको स्मार्ट वॉच को सेटअप करना है, कैसे यूज करना है, कौन से आपको फीचर्स मिलने वाला है, यूजर एक्सपीरियंस कैसा है, सब कुछ हम देखने वाले हैं। सो गाइस, ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। सो आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहना, अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और देखते रहना और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। और गाइस, सबसे इंपॉर्टेंट है प्राइस। स्मार्ट वॉच बहुत ही अफोर्डेबल है, प्राइस आप सबके लिए सरप्राइज है। अगर आपको वीडियो को देखने के बाद स्मार्ट वॉच को परचेस करना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप सीधा परचेस भी कर पाओ। सो गाइस, सबसे पहले हम बात करते हैं स्मार्ट वॉच के फिजिकल ओवरव्यू के बारे में। स्मार्ट वॉच के फर्स्ट इंप्रेशन बहुत ही अच्छी है। ये वॉच थोड़ी सी आपको हैवी फील होती है बट ये वेट काफी कंफर्टेबल है, बहुत ही आराम से आप हैंड मूवमेंट कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो आपको स्मार्ट वॉच में स्क्वायर शेप में डाल मिलने वाला है और आप देख पाओगे फिटिंग बहुत ही अच्छी है, तो आप इस स्मार्ट वॉच को आराम से ऑल डे पहन के रख सकते हो। लुक एंड फील आपको बहुत ही प्रीमियम मिलने वाला है। यहाँ पे आप दूसरे में लुक चेकआउट कर सकते हो, लुक आपको बहुत ही अच्छा मिलता है। बस आपको फिनिशिंग बहुत ही सुपर मिलने वाली है, जिससे आपको और भी प्रीमियम लुक मिलता है। बस आपको स्मार्ट वॉच में ऑरेंज कलर का टिंट मिलने वाला है, जिससे आपको और भी आई कैची लुक मिल जाएगा। और पूरी आपको मेटल की बॉडी मिलने वाली है, पीछे आपको प्लास्टिक बैक मिलता है और आपको स्मार्ट वॉच में 22 mm के सिलिकॉन स्ट्रैप मिलने वाला है। स्ट्रैप की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है और आप सिलिकॉन स्ट्रैप को बहुत ही आराम से इस तरह से इंसर्ट एंड रिमूव कर सकते हो। यहाँ पे स्मार्ट वॉच की राइट साइड में दो बटन एंड माइक मिलता है और आपको लेफ्ट साइड में स्पीकर एंड सिम ट्रे मिल जाएगी। यहाँ पे आप इस तरह से पुल करके सिम ट्रे को बाहर निकाल सकते हो और आप Nano Sim Card को अपने सिम ट्रे में इस तरह से प्रेस करके अटैच कर पाओगे, प्रॉपरली अटैच हो जाएगी। और नेक्स्ट आप इस तरह से बहुत ही इजीली सिम ट्रे को अपने स्मार्ट में इंसर्ट कर पाओगे और आपका कार्ड इंसर्ट हो जाएगा। और गाइस, आपको बैक साइड में चार्जिंग पॉइंट्स मिलने वाले हैं। यहाँ पे आपको HR, SpO2 जैसे आपको सेंसर्स मिलने वाले हैं। एडिशनली स्मार्ट वॉच में IP67 water proof rating मिलने वाला है, तो आप इस स्मार्ट वॉच को आउटडोर कंडीशन में बारिश के टाइम यूज कर सकते हो, शाम के टाइम यूज कर सकते हो। बट आप स्मार्ट वॉच को अंडर वाटर यूज मत करना, वरना आपकी स्मार्ट वॉच खराब हो सकती है। और नेक्स्ट अब हम स्मार्ट वॉच को पूरा सेटअप कर लेते हैं। आपको सबसे पहले 4G SIM card को अपने स्मार्ट वॉच में इंसर्ट करना है। और गाइस आपको पता है कैसे करना है, तो बहुत ही आराम से आप कर पाओगे। उसके बाद आपको पावर बटन को इस तरह से लॉन्ग प्रेस करना है, जिससे आपकी स्मार्ट वॉच ऑन हो जाएगी। यहाँ पे आपको एंड्रॉइड लिखा हुआ मिलता है because हमारे पास एंड्रॉइड स्मार्ट वॉच है। सो अभी स्मार्ट वॉच प्रॉपरली ऑन हो चुकी है एक स्मार्टफोन की तरह। Wi-Fi ऑन करने के लिए आपको सबसे पहले सेटिंग मेनू में जाना है। यहाँ पे आपको Wi-Fi के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे सिंपली आप कनेक्ट कर सकते हो नॉर्मल स्मार्टफोन की तरह ही। और ये Wi-Fi कनेक्ट हो चुका है, यहाँ पे आप देख पाओगे। और नेक्स्ट आपको Play Store के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको साइन इन के ऊपर क्लिक करना है और आपको अपने जीमेल अकाउंट से सिंपली यहाँ पे आपको लॉगिन कर देना है। आप बहुत ही क्लिक कर पाओगे। देखो मैं लॉगिन कर दिया है। और नेक्स्ट आपको एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एग्री के ऊपर क्लिक करना है, जिससे आपका जीमेल अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो Play Store ओपन हो चुका है। यहाँ पे आप नॉर्मल स्मार्टफोन की तरह आप गेम्स डाउनलोड कर सकते हो, एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर पाओगे। सो आप इस तरह से बहुत ईजिली स्मार्ट वॉच को सेटअप कर पाओगे। और गाइस अभी हम बात करते हैं स्मार्ट वॉच के स्मार्टफोन वाले फीचर्स के बारे में। यहाँ पे आपको स्मार्ट वॉच में एंड्रॉइड 10 मिलने वाला है, जिसके ऊपर आपको फायर OS की स्क्रीन मिल जाएगी और परफॉर्मेंस के लिए क्वाड कोर चिपसेट मिलने वाली है। साथ में आपको माली TM GPU मिल जाएगा। और गाइस आपको 16 GB का स्टोरेज मिलने वाला है, साथ में आपको 2 GB RAM मिलने वाली है। प्लस आपको 4G LTE connectivity, Wi-Fi, Bluetooth, hotspot मिलने वाला है। और गाइस आपको बिल्ट इन GPS मिल जाएगा। सो गाइस अगर आपके पास Fire Boltt Oracle smart watch है, आपको स्मार्टफोन की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको सारे फीचर्स यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं। सो गाइस नेक्स्ट बात करते हैं परफॉर्मेंस के बारे में। मैं स्मार्ट वॉच को काफी टाइम से यूज कर रहा हूँ एंड मेरा एक्सपीरियंस काफी अच्छा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो स्मार्ट वॉच बहुत ही स्मूथ चल रही है। आपको एंड्रॉइड वाली सारी एप्लीकेशन मिलने वाली है, लाइक आपको क्रोम ब्राउजर मिलने वाला है, जिस पर नॉर्मल स्मार्टफोन की तरह आप सर्फिंग कर सकते हो, इंटरनेट यूज कर सकते हो, बहुत ईजी है। प्लस आपको नॉर्मल स्मार्टफोन की तरह व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब सब कुछ आपको मिलने वाला है। मैं अभी यूट्यूब की एप्लीकेशन को ओपन कर रहा हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो, जिस पर नॉर्मल फोन की तरह आप अपने यूट्यूब शॉर्ट्स को देख सकते हो, स्वाइप अप स्वाइप डाउन कर सकते हो, जो काफी अच्छा एक्सपीरियंस आपके लिए हो जाएगा। प्लस आपको स्मार्ट वॉच में गूगल मैप्स मिलने वाला है, because आपको इस वॉच में इनबिल्ट GPS मिलने वाला है। सो गाइस आप गूगल मैप्स पे आप यूज कर पाओगे। प्लस आप स्मार्ट वॉच में गेम्स भी खेल सकते हो स्मार्टफोन की तरह। अभी मैंने टेम्पल रन गेम को डाउनलोड किया है, इसको मैं ओपन करता हूँ, बहुत ही आराम से ओपन हो जाएगी। मैंने इस गेम को काफी टाइम खेला है, मेरा एक्सपीरियंस काफी अच्छा रहा है। स्मार्ट वॉच बिल्कुल लैग नहीं हुई है, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगा, हैंग नहीं होती है, काफी स्मूथ चलती है। सो आप इस स्मार्ट में गेम्स भी खेल पाओगे। सो गाइस परफॉर्मेंस काफी अच्छा है और गाइस आपको इस प्राइस पॉइंट में सबसे बेस्ट एंड्रॉइड वॉच मिल जाएगी। और गाइस स्मार्ट वॉच की डिस्प्ले बहुत ही सुपर है। आपको स्मार्ट वॉच में 1.96 इंच क्रिस्टल व्यू डिस्प्ले मिलने वाली है, जिसमें को 320x360 pixel resolution मिलने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हो बेजल्स आपको बहुत ही कम मिलते हैं, कलर्स आपको वाइब्रेंट मिल जाएंगे, डिस्प्ले बहुत ही स्मूथ चलती है और गाइस टच रिस्पॉन्स बहुत ही अच्छा है। सो बहुत ही इजीली आप डिफरेंट मेनू में नेविगेट कर पाओगे। अगर हम बात करें ब्राइटनेस के बारे में, यहाँ पे आपको स्मार्ट वॉच में 600 निट्स ब्राइटनेस मिलने वाली है, बहुत ही ब्राइट डिस्प्ले। तो आप इस स्मार्ट वॉच को बहुत ही आराम से आउटडोर कंडीशन में डायरेक्ट सनलाइट के अंदर यूज कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो गाइस आपको overall best in class display मिल जाएगी। नेक्स्ट अभी हम बात करते हैं स्मार्ट वॉच की बैटरी कैपेसिटी के बारे में। यहाँ पे आपको स्मार्ट वॉच में 700 mAh की बैटरी मिलती है। मैंने चेक किया स्मार्ट वॉच को फुल चार्ज करने के लिए अप्रोक्सीमेटली 3 घंटे का टाइम लग जाएगा और एक बार फुल चार्ज करने के बाद इस स्मार्ट वॉच आपको मैक्सिमम 3 to 4 days का बैटरी लाइफ प्रोवाइड करती है अगर आप नॉर्मल यूज़ करते हो तो। अगर आप स्मार्ट वॉच को अपने प्राइमरी फ़ोन की तरह यूज़ करते हो फिर भी आपको आराम से 2 दिन का बैटरी लाइफ मिलने वाला है, जो एंड्रॉइड वॉच के लिए काफ़ी डिसेंट बैटरी लाइफ है। सो गाइस यहाँ पे आपको स्मार्ट वॉच में बैटरी लाइफ के लिए इतना प्रॉब्लम नहीं होगा। नेक्स्ट अभी हम स्मार्ट वॉच का कॉलिंग टेस्ट करने वाले हैं, वो भी स्मार्ट वॉच के गूगल वॉइस असिस्टेंट का यूज़ करके। मैं क्लिक करता हूँ, ऐसे ऑन हो जाएगा। देखो ऑन हो चुका है। Call mummy,
Calling mummy.
Okay देखो यहाँ पे कॉल लग चुका है, वॉल्यूम मैंने फुल कर दिया है।
હલો.
हेलो मम्मी,
હા બોલો.
બંસરી ઘરે?
બંસરી ઘરે છે, હા, હમણાં બહાર જવાની છે.
કેટલા વાગે?
5, 5:30.
આ તમે ઓલાનું કામ હતું એટલે।
સારું.
हाँ। सो आप इस तरह से कॉलिंग कर सकते हो। कॉलिंग क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, वॉल्यूम काफ़ी हाई मिलने वाला है। सो आप स्मार्ट वॉच की हेल्प से इंडोर एंड आउटडोर दोनों कंडीशन में कॉलिंग कर पाओगे। यहाँ पे को और एक फीचर मिलने वाला है जिसका नाम है कॉल रिकॉर्डिंग। यहाँ पे आप कॉलिंग के साथ कॉल रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो। बहुत ही एडवांस फीचर है, बहुत ही हेल्पफुल है। मैंने ये वाला फीचर आज तक किसी भी स्मार्ट वॉच पर नहीं देखा है। तो यहाँ पे आप कॉलिंग के साथ कॉल रिकॉर्डिंग भी कर पाओगे। और आप स्मार्ट वॉच को फोन के साथ भी कनेक्ट कर सकते हो। उसके लिए सबसे पहले स्मार्ट वॉच का इस तरह से Bluetooth ऑन कर देना है। नेक्स्ट आपको फाइंड करना है मोबाइल असिस्टेंट, क्लिक करना है, कनेक्ट फोन के ऊपर क्लिक करना है, इसको इस तरह से ऑन करना है। सभी स्मार्ट वॉच कनेक्ट हो जाएगी। नेक्स्ट आपको अपने फ़ोन में फायरबोल्ट एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, जो आपको एंड्रॉइड iOS दोनों में अवेलेबल है। ओपन के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे को डिवाइस के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे लिखा है बाइंड डिवाइस now, click करना है। इस तरह स्कैनिंग स्टार्ट हो जाएगा। देखो हमारी स्मार्ट वॉच आ चुकी है। सिंपल आपको क्लिक करना है इस तरह से। सो गाइस अभी स्मार्ट वॉच कनेक्ट हो चुकी है। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलने वाले, लाइक यहाँ पे लिखा है फाइंड इक्विपमेंट में क्लिक करता हूँ। देखो यहाँ पर एक बंदा स्टार्ट होगा इस तरह से, तो इस तरह आप स्मार्ट वॉच को फाइंड कर पाओगे। नेक्स्ट आपको मिलता है रिमोट फोटो, फोटो क्लिक कर सकते हो। यहाँ पे आप कॉल नोटिफिकेशन को ऑन ऑफ कर पाओगे, सब कुछ आप कर पाओगे। इतना कुछ आपको मिलने वाला है। यहाँ पे आप स्पॉट्स मोड टैग कर सकते हो, ये पूरा आपको हेल्थ का भी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। यहाँ पे लिखा है फाइंड फोन में क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पर एक बंदा स्टार्ट होगा इस तरह से फोन को भी फाइंड कर पाओगे। सो काफ़ी कोई यूजफुल फीचर भी ये भी मिल जाएगा। सुबह सभी आपको स्मार्ट वॉच के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है। अभी हम बात करते हैं कंक्लूजन के बारे में। देखो डिजाइन आपको बहुत ही प्रीमियम मिलने वाली है, बस आपको स्मार्टफोन के सारे फीचर्स आपको स्मार्ट वॉच में मिलने वाले। सो गाइस बहुत ही एडवांस गैजेट है, बहुत ही फन टू यूज है। अगर आपके पास बजट है आप इस स्मार्ट वॉच को 100% परचेस कर सकते हो, value for money smart watch मिल जाएगी। सो गाइस अगर आपको परचेस करना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलने वाली है, वहाँ से आप सीधा परचेस कर सकते हो। और गाइस आप अभी तक वीडियो को देख रहे हो, मीन्स आपको वीडियो 100% पसंद आया तो वीडियो को आप लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।